Okay, तो good morning all of you. अभी तक हम लोग बेसिक्स किए थे चैप्टर्स 12 टू 14 का, ठीक है। आज हम लोग देखेंगे कि ऑप्शन को प्राइस कैसे करना है, ठीक है। ऑप्शन को प्राइस कैसे करना है। तो हेडिंग लगाना Binomial Model, हेडिंग लगाना Binomial Model. तो बेसिकली अब जैसे ऑप्शन जो है हमने देखा कि पे ऑफ कैसे क्या होगा। एक बार अगर हम लोग रिवीजन करें तो कॉल का मतलब क्या होता है, ऊपर जाने से डिफरेंस आएगा। पुट का मतलब क्या होता है, नीचे जाने से डिफरेंस आएगा अगर बाय कर रखे हैं तो। और यही अगर बेच रखे हैं इसका मतलब क्या होगा, ऊपर जाने से डिफरेंस जाएगा, नीचे जाने से डिफरेंस जाएगा, ठीक है, कॉल और पुट का। तो अब Binomial Model में आज हम लोग को ये सीखना है कि ऑप्शन का प्राइस कैसे आता है। आज तक हम लोग को देखो वो ऑप्शन का प्रीमियम दे देता था। अब कल हम लोग ऑप्शन में एक और चीज डिस्कस की जिसको हम लोग बोलते हैं moneyness of an option. Now for example moneyness को एक बार शॉर्ट में अगर डिस्कस करें तो अगर मेरा स्ट्राइक प्राइस चल रहा है 1800 और अगर मैं कॉल का बात कर रहा हूं तो अगर शेयर का दाम चल रहा है 1810 तो इसका मतलब क्या है, इन द मनी है, क्योंकि अगर आज इसको एक्सरसाइज करेंगे तो कितना रुपया मिलेगा, 10 रुपया मिलेगा। वो 10 रुपया कहां से आ रहा है आयुष, वो 10 रुपया कहां से आ रहा है, 1810 माइनस 1800, ठीक है। अगर यही मान लो 1800 होता तो एट द मनी, और यही अगर 1790 होता तो आउट ऑफ द मनी, ठीक है, ओके। अब Binomial Model में <clears throat> एक एग्जांपल लिखो। एस जीरो मेरे को दिया हुआ है 500, स्ट्राइक प्राइस मेरे को दिया हुआ है 520, one year call option, one year call option. अब ये जो शेयर प्राइस है ये एक साल में या तो 20% अप जाएगा या फिर 10% डाउन जाएगा, ठीक है। मेरे को आरएफ दिया हुआ है 6%, हमको ऑप्शन प्राइस निकालने बोला है। मेरे को आरएफ दिया हुआ है 6% और मेरे को ऑप्शन का प्राइस निकालने बोला है, ठीक है।
मेरे को ऑप्शन का प्राइस निकालने बोला है। <clears throat> अब एक चीज समझ के रखना, तुम लोग कोई मेरे से ये क्वेश्चन नहीं किया, बोला सर हम लोग तो यहाँ पर शेयर का जो ऑप्शन है उसको वैल्यू कर रहे हैं, तो हम लोग रिस्क फ्री रेट क्यों यूज कर रहे हैं? मन में क्वेश्चन आ ही सकता है, क्योंकि share is a risky asset. तो हम लोग ये मान के चल रहे हैं कि हम लोग जितना भी सारा वैल्यूएशन करेंगे सब रिस्क न्यूट्रल वर्ल्ड में करेंगे। सब रिस्क न्यूट्रल वर्ल्ड में करने का मतलब क्या है? रिस्क न्यूट्रल मतलब जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ेंगे, जैसे गवर्नमेंट सिक्योरिटी है, गोल्ड है, कॉर्पोरेट बॉन्ड है, अनसिक्योर्ड बॉन्ड है, शेयर है, डेरिवेटिव है, लेकिन इन सब में जो हम लोग ये मान के चलेंगे रिस्क है वो नील है, रिस्क न्यूट्रल, ठीक है। माने रिस्क को हम लोग इज्जत दे ही नहीं रहे हैं। हिसाब से क्या होना चाहिए, जैसे जैसे रिस्क बढ़ता है एसेट क्लास का, वैसे वैसे तुम्हारा रिटर्न भी बढ़ना चाहिए। रिटर्न बढ़ने का मतलब क्या है, टानने का रेट बढ़ना चाहिए, लेकिन देखो रिस्क फ्री रेट पे टान रहे हैं हम लोग, ये अज्यूम करके चल रहे हैं कि रिस्क इज न्यूट्रल, मतलब रिस्क को कोई इज्जत नहीं देना है। जितना भी सारा एसेट Classes है सबको हम लोग आरएफ से टानेंगे in a risk neutral world. Real world में क्या होता है, हम लोग रियल वर्ल्ड में जीते हैं, अगर कॉर्पोरेट बॉन्ड होगा तो उसको आठ परसेंट से टानेंगे, शेयर होगा तो उसको बारह परसेंट से टानेंगे, डेरिवेटिव होगा तो मे बी उसको पंद्रह परसेंट से टानेंगे, गवर्नमेंट सिक्योरिटी होगा तो रिस्क फ्री रेट है, मतलब हमको पांच परसेंट से टानना है। बट वहां पर रिस्क न्यूट्रल वर्ल्ड में क्या होता है, सबका रिस्क फ्री रेट से पुल बैक करेंगे, सब में risk element is nil. Okay okay, तो अब जैसे एक बार डिटेल्स देख लो इसका। अब शेयर प्राइस अगर हम लोग देखें तो मेरा दो चीज हो सकता है। मेरा शेयर प्राइस क्या है, आज कितना है पांच सौ, बीस परसेंट आपका मतलब क्या होता है छह सौ, और दस परसेंट डाउन का मतलब क्या होता है साढ़े चार सौ। अब कॉल ऑप्शन का पे ऑफ का बात करो, कॉल ऑप्शन का जो पे ऑफ है अगर हम लोग उसका बात करें तो कॉल ऑप्शन का पे ऑफ क्या हो जाएगा, यहां पर हो जाएगा अस्सी और यहां पर हो जाएगा जीरो, क्योंकि ऊपर जाने से डिफरेंस आएगा। किसके ऊपर पे ऑफ चालू, पांच सौ बीस, ठीक है, पांच सौ बीस के नीचे लैप्स, तो साढ़े चार सौ पे लैप्स हो जाएगा, पांच सौ बीस या फिर उसके ऊपर एक्सरसाइज, तो उसके अस्सी रुपए का मेरा पे ऑफ आ रहा है, ठीक है, ओके। अब जैसे मैंने तुमको क्या बोला कि हम लोग रिस्क न्यूट्रल वर्ल्ड में काम कर रहे हैं, हम लोग किसमें काम कर रहे हैं, रिस्क न्यूट्रल वर्ल्ड में, ठीक है। तो सबसे पहले मेरे को ये निकालना है, यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं होगा। अब मेरे को क्या निकालना है, ध्यान दो, अब मेरे को निकालना है expected share price after one year, expected share price after one year, expected share price. हम लोग क्या बोले कि सब चीज किससे ग्रो करेगा, रिस्क फ्री रेट से ग्रो करेगा। आज शेयर का दाम कितना है पांच सौ, एक साल बाद क्या हो जाएगा इंटू वन पॉइंट जीरो सिक्स, कितना आ रहा है बताओ, कितना आ रहा है बताइए।
हाँ 530 हो रहा है, ये एक्सपेक्टेड है, बट एक्चुअल में क्या हो सकता है? 600 या फिर 450। ऊपर जाने का प्रोबेबिलिटी को हम लोग बोलते हैं क्यू, ऊपर जाने का प्रोबेबिलिटी को हम लोग बोलते हैं क्यू, ठीक है। तो 450 इंटू वन माइनस क्यू, यस और नो। ऊपर जाने का प्रोबेबिलिटी को हम लोग बोलते हैं क्यू, तो एक्सपेक्टेड कैसे निकलता है? Pay off into probability, pay off into probability. तो 450 जाएगा, उसका प्रोबेबिलिटी क्या है? वन माइनस क्यू, क्योंकि ऊपर जाने का पे ऑफ को हम लोग, ऊपर जाने का प्रोबेबिलिटी को हम लोग किससे डिनोट किए हैं? और एक्सपेक्टेड मेरा कितना आ गया है? 530। यहां से पहले क्यू निकालिए, यहां से पहले क्यू निकाल के बताओ कितना आ रहा है, यहां से पहले क्यू निकाल के बताओ कितना आ रहा है, क्यू कितना आ रहा है? हाँ, क्यू कितना आ रहा है? Eight by fifteen. One minus Q कितना आएगा? वन माइनस क्यू कितना आएगा? Seven by fifteen. Is it clear? ठीक है। अब अगर हम लोग को कॉल ऑप्शन का प्राइस निकालना है तो 80 का मेरा पे ऑफ है और ये होगा, इसका प्रोबेबिलिटी क्या है? एट बाई फिफ्टीन। बट ये पे ऑफ कब होगा? ये वाला पे ऑफ कब होगा? एक साल बाद। तो इसको एक साल पुल बैक करेंगे तो into one point zero six to the power minus one. Solve करके बताइए कितना आ रहा है। हाँ, फोर्टी पॉइंट टू सिक्स, ठीक है, फोर्टी पॉइंट टू सिक्स। अब ध्यान देना, एक सम फिर से करेंगे, उससे फिर से समझेंगे। हम्म, चलो हो गया। शेयर प्राइस 500 था, ऊपर जाएगा तो 20%, ऊपर जाएगा तो 20%, नीचे आएगा तो 10%, ठीक है। अब कॉल ऑप्शन है जिसका स्ट्राइक प्राइस क्या है 520, तो 520 के ऊपर पे ऑफ चालू, तो 600 अगर शेयर प्राइस हो जाता है एक साल बाद, तो यहां पर मेरा पे ऑफ कितना आ जाएगा 80, ठीक है। और अगर नीचे गया तो पे ऑफ जीरो, क्योंकि call option is upside betting. हाँ 10 आता ना। Expected share price after one year कैसे निकाल रहे हैं, आरएफ लगा के निकाल रहे हैं, रिस्क फ्री रेट लगा के निकाल रहे हैं, ठीक है। फिर मैंने क्या किया है, 600 होगा उसका प्रोबेबिलिटी है क्यू, एंड वन, जो साढ़े चार सौ होगा उसका प्रोबेबिलिटी क्या होगा वन माइनस क्यू, वहां से क्यू निकाला है। क्यू यहां पर क्या है, प्रोबेबिलिटी ऑफ अप मूव, ठीक है, वन माइनस क्यू दिख गया, यहां से मैंने प्राइस निकाल लिया 40.26। अब एक और एग्जांपल लिखो, S zero is equal to आठ सौ पांच, exercise price is equal to आठ सौ, T is equal to six months, I is eight percent, ठीक है। अब 805 से शेयर प्राइस तुम्हारा या तो साढ़े नौ सौ हो सकता है या फिर 700 हो सकता है। Binomial Model में ऐसा ही होता है, या तो ऊपर जाएगा या फिर नीचे जाएगा। रियल लाइफ से बहुत दूर है Binomial Model, बट प्राइसिंग करना स्टार्ट करना Binomial Model से ही सीखते हैं। अब जैसे देखो फिर से अगर इस सम को बनाएंगे तो अगर मान लो शेयर प्राइस साढ़े नौ सौ हो गया, एक्सरसाइज प्राइस क्या है 800, तो कॉल ऑप्शन से पे ऑफ कितना आएगा 150, और अगर 700 हो गया तो पे ऑफ मेरा हो गया जीरो। अब सबसे पहले एक्सपेक्टेड शेयर प्राइस निकालो, तो एक्सपेक्टेड शेयर प्राइस कैसे निकलेगा, 805 इंटू 1.08, बताइए कितना आ रहा है एक्सपेक्टेड शेयर प्राइस, बताओ कितना आ रहा है, 805 इंटू 1.08, सिक्स मंथ्स है ना, तो टू दी पावर 0.5, 800।
824 आ रहा है, 836 समथिंग आएगा, 836.58। ये मेरा आ गया expected share price. Now 836.58 which is the expected share price is equal to, अब देखो कैसे निकालेंगे, 950 हो जाएगा इसका प्रोबेबिलिटी है क्यू, और 700 हो जाएगा इसका प्रोबेबिलिटी है 1 माइनस क्यू। तो यहां से पहले क्यू निकाल लो। क्यू क्या है? Probability of up move. Expected कोई भी चीज कैसे निकालते हैं? Pay off into probability, pay off into probability, ठीक है। क्यू कितना आ रहा है? 0.5463, ये मेरा आ गया क्यू, ठीक है। अब इसके बाद में मेरा पे ऑफ क्या है? 150 इंटू उसका होने का probability 0.5463 into discounting factor 1.08 to the power minus 0.5। Solve कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। हाँ, सी जीरो मतलब अभी का कॉल ऑप्शन का दाम। हाँ, कौन सा प्राइस बोलते हो? वो फॉरवर्ड था, वो फॉरवर्ड फ्यूचर था। नहीं, हम लोग पहला क्लास में जो किए थे वो फॉरवर्ड फ्यूचर था, ये ऑप्शन है। अच्छा, कितना आ रहा है इसमें आंसर? 78.8, ठीक है। अब नेक्स्ट हेडिंग लगाना, calculation of up move probability.
Calculation of up move probability which is Q. ठीक है, अब देखो ये शेयर प्राइस है, ये आज का शेयर प्राइस है, इनटू यू। यू का मतलब क्या होता है? Up move factor. जो पहला क्वेश्चन किए थे उसमें Up move factor कितना था? 1.2, क्योंकि 20% से बढ़ रहा था ना। Into Q plus S into D down move factor into 1 minus Q is equal to S is equal to S E to the power R, E to the power R where R is what? Continuously compounded risk free force of interest. ठीक है, अब यहां से सॉल्व करिए, Q सॉल्व करिए, यहां से क्या आएगा बताइए? S कॉमन लेके काट दीजिए, ठीक है, और Q का वैल्यू सॉल्व कीजिए, क्या आ रहा है बताइए? कुछ ऐसा आएगा, देखना, e to the power r minus d by u minus d। Check करके बताओ यही आ रहा है क्या? अब u क्या है? Up move factor. कैसे आएगा ये? S U by S zero. समझ गया? शेयर प्राइस जब ऊपर हो गया तो कितना है और आज कितना है। सिमिलरली D क्या है? Down move factor. तो ये कैसे आएगा? S D by S zero. कितना आ रहा है? Q का वैल्यू जो मैंने बोला, Q का वैल्यू जो मैंने बोला वो आ रहा है? कितना आ रहा है? यही आ रहा है क्या? तो अब हम लोग डायरेक्टली Q इस फॉर्मूला से निकाल सकते हैं, e to the power r minus d by u minus d। ठीक है, ओके, चलो हो गया सबका, इसी तरह हुआ। अब एक क्वेश्चन लिखो, एस जीरो हम लोग को दे दिया है 420, एस यू हम लोग को दे दिया है 500, एस डी हम लोग को दे दिया है 400, के हम लोग को दे दिया है 450, टी हम लोग को दे दिया है 3 मंथ्स, ठीक है, डेल्टा हम लोग को दे दिया है 8%, अब हम लोग को बोला है कॉल ऑप्शन का प्रीमियम निकालिए, तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, क्यू निकालेंगे, e to the power point zero eight, इधर देखो into zero point, very good, e to the power point zero eight into zero point two five minus D, which what is D, four hundred by four twenty whole divided by U minus D, तो वो कैसे आएगा, five hundred by four twenty minus four hundred by four twenty. अब इसको सॉल्व करके पहले क्यू का वैल्यू निकालो, क्यू का वैल्यू आ जाएगा तो फिर वन माइनस क्यू निकालना। क्यू का वैल्यू आ रहा है zero point two eight four eight, ठीक है। तो वन माइनस क्यू का वैल्यू कितना आएगा बताओ? हाँ, zero point seven one five two, तो भी पॉइंट सेवन वन फाइव ही तो आ रहा है। अब आ जाओ, अब देखो कॉल ऑप्शन का स्ट्राइक प्राइस क्या है, फोर फिफ्टी, तो एसयू में होगा एसडी में नहीं होगा, तो पे ऑफ मेरा क्या आ रहा है बोलना, पे ऑफ मेरा आ रहा है फिफ्टी इंटू उसका होने का probability zero point two eight four eight into उसका discounting factor e to the power minus point zero eight into zero point two five. इसको सॉल्व कर लीजिए, आपका कॉल ऑप्शन का प्रीमियम आ जाएगा। सिमिलरली अगर हमको पी जीरो निकालने बोले तो क्या हम निकाल सकते हैं? पी जीरो के केस में क्या होगा, चार सौ है तो पचास का पे ऑफ नीचे जाने से, नीचे जाने का प्रोबेबिलिटी क्या है, zero point seven one five two into उसका discounting factor e to the power minus point zero eight into zero point two five.
ये दोनों निकालो और इसके बाद में पीसीपी चेक करो, पीसीपी चेक करो please, put call parity check करो कि सेम आ रहा है कि नहीं आ रहा है। पुट कॉल पैरिटी क्या था? C zero plus present value of K is equal to P zero plus S zero. Check करिए कि पुट कॉल पैरिटी से आंसर सेम आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर पुट कॉल पैरिटी होल्ड करेगा मतलब देयर इज नो आर्बिट्राज। वेदिका हुआ? कितना आ रहा है पीसीपी का वैल्यू? 455.05। कॉल ऑप्शन पुट ऑप्शन का वैल्यू कितना कितना आ रहा है? कॉल का कितना आ रहा है? कॉल और पुट दोनों का क्या आ रहा है? 455 आ रहा है प्रीमियम। कोई तुम बोल रहे, क्या बोल रहे भाई? कॉल ऑप्शन का प्रीमियम कितना आ रहा है? 13। हाँ, और पुट ऑप्शन का 35.05 है। बस चेक कर लो सबका यही आ रहा है क्या आराम से, एक बार चेक कर लेना प्लीज। ये लग किया तुम लोग? हाँ, अच्छा 13.95 आ रहा है तो, और 35.05, ठीक है। अब हेडिंग लगाना delta of an option.
तो अब जैसे हम लोग ये पढ़े हैं dy dx, dy dx का फुल फॉर्म क्या होता है? अगर x में एक छोटा चेंज होगा तो y में कितना चेंज होगा, समझ गया? अगर x में एक छोटा चेंज होगा विच इज dx, तो y में कितना चेंज होगा, ठीक है। अब जैसे मान लो डेल्टा का मतलब क्या होता है, अगर शेयर प्राइस में चेंज होगा, अगर शेयर का दाम में चेंज होगा तो ऑप्शन का प्रीमियम में कितना चेंज होगा, समझा? अगर शेयर का दाम में चेंज होगा तो ऑप्शन का प्रीमियम में कितना चेंज होगा, ठीक है, ओके। अब जैसे अपना पहला वाला एग्जाम्पल, उसमें शेयर प्राइस 500 था, ऊपर जाने से 600, नीचे आने से कितना था 450। यहां पे ऑफ कितना आ रहा था, के अपना कितना था 520, यहां अपना पे ऑफ आ रहा था 80, यहां अपना पे ऑफ आ रहा था 0। अब शेयर प्राइस, शेयर प्राइस अगर 600 से 450 होता है तो ऑप्शन का जो प्रीमियम है वो 80 से 0 हो जाता है। या फिर अगर शेयर प्राइस 450 से 600 होता है तो ऑप्शन का प्रीमियम में कितना चेंज आता है, 80 रुपए का। तो यहां से जो भी मैंने उस समय तो उसका वही दाम रहेगा ना, जब हम लोग मैच्योरिटी का बात करेंगे तो उस समय तो वही दाम रहेगा, ठीक है। तो निकालो यहां से डेल्टा कितना आ रहा है, निकालो यहां से डेल्टा कितना आ रहा है। Change in pay off by change in share price कितना आ रहा है बताओ, जोर से बोलो। एट बाई फिफ्टीन, हाँ एट बाई फिफ्टीन ही आएगा, ठीक है। एट बाई फिफ्टीन आ रहा है, चेक करो तो। अब समझना, अब इसको पहले कॉपी कर लो फिर समझना, हम समझाते हैं। अब एक चीज देखो, बोले अब ध्यान देना, अब ये सब छोड़ो। अब अगर मान लो delta of a call Delta of a call is 0.4। इसका मतलब क्या है, अगर शेयर प्राइस एक रुपया से चेंज करेगा तो जो ऑप्शन का प्रीमियम है वो 0.4 से चेंज करेगा, ठीक है। तो अब जैसे मान लो शेयर प्राइस अगर एक रुपए से चेंज कर रहा है तो शेयर प्राइस में कितना का चेंज आ रहा है, एक रुपए का। बट शेयर प्राइस का एक रुपए में चेंज होने से ऑप्शन का प्रीमियम में कितना का चेंज आ रहा है, 0.4। अब अगर मान लो हम बोलते हैं मेरे पास एक शेयर है और 2.5 कॉल ऑप्शन है, ढाई कॉल ऑप्शन है, ठीक है, या फिर मान लो 10 शेयर है और 25 कॉल ऑप्शन है। अब क्या होगा, अगर शेयर प्राइस में दो रुपए का चेंज आएगा तो शेयर का पूरा पोर्टफोलियो में कितना का चेंज आएगा, 20 रुपए का, ठीक है। और ऑप्शन का पूरा पोर्टफोलियो में कितना का चेंज आएगा, 25 ऑप्शन है इंटू 0.4 विच इज 10, सॉरी एक मिनट, <coughs> 2.5 इंटू 0.4 कितना होता है, हाँ तो यहां पर अच्छा दो रुपए का चेंज आया है ना, हाँ ठीक है, हाँ तो 2 इंटू 0.4 इंटू 25, 20। तो बेसिकली मैं क्या कर सकता हूं, मैं ऑप्शन से शेयर्स का पे ऑफ को हेज कर सकता हूं। हेज का मतलब क्या होता है, जैसे शेयर अगर दस रुपए से बढ़ रहा है तो कितना ऑप्शन खरीदे ताकि उसका भी मेरा पे ऑफ सेम हो, रेप्लिकेटिंग भी बोल सकते हैं, एग्जैक्टली सेम, ठीक है। एक और एग्जांपल देता हूं, कॉपी मत करो, रुक जाओ। जैसे मान लो delta of call is 0.5, अब इसका मतलब क्या है, अगर शेयर प्राइस एक रुपए से मूव करेगा तो तुम्हारा ऑप्शन कितना रुपए से मूव करेगा, 0.5। अगर मान लो मेरे पास 10 शेयर है और 20 ऑप्शन है, कॉल ऑप्शन है, तो अब अगर मान लो पांच रुपए का मूवमेंट आता है, पांच रुपए का मूवमेंट आता है, तो पांच इंटू दस शेयर वाला पोर्टफोलियो में पचास रुपए का मूवमेंट आया, यहां पर कितने का मूवमेंट आएगा, पांच इंटू zero point five into बीस कॉल ऑप्शन है, तो कितना हो रहा है, पचास। तो इस तरीके से मैं ऑप्शन से, या फिर मैं ऐसे बोल सकता हूं, मैं शेयर से ऑप्शन का पे ऑफ को रेप्लिकेट कर सकता हूं, ठीक है।
मैं शेयर से ऑप्शन का पे ऑफ को रेप्लिकेट कर सकता हूं, शेयर्स और कैश से। ऐसा क्यों करते हैं? बेसिकली हेज करने के लिए, आगे जाके हम लोग सीखेंगे हेज करने के लिए। बट डेल्टा का मतलब समझ लो। अब एक बात समझना, कॉल का मतलब क्या होता है? ऊपर जाने से पैसा आएगा। शेयर का मतलब क्या होता है? ऊपर जाने से पैसा आएगा। तो delta of call is positive, क्योंकि शेयर अगर ऊपर जा रहा है तो कॉल ऑप्शन का भाव भी ऊपर जाएगा, लेकिन अगर शेयर ऊपर जा रहा है तो पुट ऑप्शन का भाव नीचे जाएगा। तो ये चीज लिख लो पहले एक बार। As share price increases, call premium goes up, put premium goes down. अब एक चीज देखना, ठीक है, अब एक चीज देखो। अब जैसे पांच सौ रुपए का शेयर प्राइस है, ऊपर जाने से पांच सौ का है, ऊपर जाने से छह सौ, नीचे आने से चार सौ, ठीक है। मान लो तुम्हारा के है पांच सौ, स्ट्राइक प्राइस पांच सौ है, तो यहां पर पे ऑफ हंड्रेड आएगा, यहां पर पे ऑफ जीरो आएगा। अब मेरा कॉल ऑप्शन का डेल्टा बताओ, अब मेरा कॉल ऑप्शन का डेल्टा बताइए, फटाफट से बताइए कैसे आएगा कॉल ऑप्शन का delta. Hundred minus zero by छह सौ माइनस, तो यहां पर कितना आ रहा है जीरो पॉइंट फाइव। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब क्या है? अगर मान लो शेयर का दाम दस रुपए से ऊपर जाएगा तो कॉल ऑप्शन का दाम पांच रुपए से ऊपर जाएगा, ठीक है। अब देखो इस चीज को, अब जैसे मान लो मेरे पास में 0.5 शेयर्स है, या फिर मान लो मेरे पास में एक शेयर है, तो अगर ऊपर गया तो मेरा पे ऑफ क्या हो जाएगा, 600, ठीक है, और अगर नीचे गया तो क्या होगा, नीचे गया तो क्या होगा बोलो, 400। अब मान लो, अब मान लो 0.5 डेल्टा है तो ठीक है। अब एक बार कॉल ऑप्शन के बारे में सोचो, अब एक बार कॉल ऑप्शन के बारे में सोचो, ठीक है। तो कॉल ऑप्शन में ऊपर जाने से पे ऑफ कितना आ रहा है, कॉल ऑप्शन में ऊपर जाने से पे ऑफ कितना आ रहा है, 100, और नीचे जाने से पे ऑफ कितना आ रहा है, 0। तो बेसिकली अब हम लोग को ये चीज रियलाइज करना पड़ेगा, मैच्योरिटी का एक बार बात करते हैं। जैसे मान लो ये 500 है, ठीक है, ये 500 है, तो अब अगर मान लो मैंने कॉल ऑप्शन बाय करने से, बाय, जैसे मान लो अगर तुम्हारा शेयर प्राइस 510 हो जाता है, अगर तुम्हारा शेयर प्राइस 510 हो जाता है तो तुमको 10 रुपया आएगा, और यही अगर तुम बेच रखा होगा तो क्या होगा, 10 रुपया जाएगा, ठीक है। तो बहुत बार सौदा काटने के लिए हम लोग ऑप्शंस और शेयर्स का एक साथ यूज करते हैं ताकि मेरा पोर्टफोलियो हेज्ड रहे, ठीक है, ताकि मेरा पोर्टफोलियो हेज्ड रहे। एक क्वेश्चन लिखो, डेल्टा मेरे को दिया हुआ है 5% और टाइम मेरे को दिया हुआ है 1 ईयर। कॉल ऑप्शन का प्राइस निकालो। कॉल ऑप्शन का प्राइस कैसे निकालेंगे? सबसे पहले तो क्यू निकालेंगे। क्यू कैसे आएगा? E to the power 0.05 minus, minus क्या बोलो, D, which is what, 30 by 40 whole divide by 60 by 40 minus 30 by 40। Solve करके बताइए कितना आ रहा है क्यू का वैल्यू।
देखो एक शेयर बाय किया तो उसका ये पे ऑफ है। अब पोर्टफोलियो को हेज करने के लिए टू सी माइनस किया तो दो कॉल ऑप्शन बेचा, तो मैच्योरिटी पे दो इंटू सौ उसका चला जाएगा ना, क्योंकि कॉल ऑप्शन बेचा है, तो माइनस टू हंड्रेड, यहां पर क्या होगा माइनस, यहां पर क्या होगा माइनस जीरो, क्योंकि नीचे तो कोई पे ऑफ है ही नहीं। अब देखो यहां से तुम्हारा क्या हो गया, चाहे ऊपर जाए चाहे नीचे जाए, तुम्हारा दोनों केस में एक सेम अमाउंट फिक्स हो गया है, चार सौ चार सौ, चाहे ऊपर जाए चाहे नीचे जाए, तुम्हारा एक सेम अमाउंट फिक्स हो गया है। क्यों ऐसा? ऐसा क्यों? क्योंकि तुमने डेल्टा को जीरो किया। डेल्टा को जीरो कैसे किया? शेयर का डेल्टा वन होता है। शेयर का डेल्टा वन क्यों होता है? शेयर अगर एक रुपए से बढ़ेगा तो शेयर में एक रुपए का ही वृद्धि होगा। Minus two into zero point five, क्योंकि तुमने दो कॉल ऑप्शन बेचा है, एक कॉल ऑप्शन का डेल्टा कितना है जीरो पॉइंट फाइव पॉजिटिव, क्योंकि तुम बेचा है बोल के नेगेटिव, और दो बेचा है तो देखो यहां से जीरो आ गया। इसको बोलते हैं डेल्टा न्यूट्रल पोर्टफोलियो। इसको बोलते हैं डेल्टा न्यूट्रल पोर्टफोलियो का मतलब क्या होता है, इसका डेल्टा जीरो है, ठीक है। डेल्टा न्यूट्रल पोर्टफोलियो में मतलब क्या होता है, इसका डेल्टा जीरो है, तो बोल के तुम्हारा एक कांस्टेंट पे ऑफ आएगा, चाहे शेयर ऊपर जाए चाहे शेयर नीचे आए, ठीक है। हाँ यहां पर कितना आ रहा है बताना, क्या जीरो पॉइंट, जोर से बोलना, वन सिक्स नाइन, ठीक है। अब यहां से कॉल ऑप्शन का प्रीमियम निकालो। स्ट्राइक प्राइस दे दिया क्या हम? स्ट्राइक प्राइस तुम्हारा है फोर्टी फाइव, तो यहां पर पंद्रह आएगा और यहां पर जीरो आएगा, तो पंद्रह into zero point four zero one six nine into e to the power minus point zero five. Solve करिए, सॉल्व करिए इसको, कितना आ रहा है five point seven seven three one.
नेक्स्ट, अब जैसे मान लो अगर हम लोग को बोलता है टू पीरियड, तो ये वन पीरियड हुआ। अब बोलेगा यहां से ऐसे ब्रांचेस है और यहां से भी ऐसे ब्रांचेस हैं। तो अब टू पीरियड में तुमको क्या करना है, पहले ये वाला का तुमको एज इट इज यहां पर प्राइस निकालना है, ठीक है। फिर ये वाला को यूज करके तुमको एज इट इज यहां पर एक प्राइस निकालना है, ठीक है। और फिर तुम यहां पर एक निकाल सकते हो इन दोनों को करके, या फिर, या फिर अब जैसे यूरोपियन में क्या होता है, तुम्हारा जो एक्सरसाइज होगा वो खाली मैच्योरिटी पे ही हो सकता है। तुम्हारा ये, ये और ये पे ऑफ है। अब जैसे ये वाला पे ऑफ कब आएगा, जब तुम दो बार ऊपर जाएगा। ये वाला पे ऑफ कब आएगा, जब तुम एक बार ऊपर एक बार नीचे, या फिर एक बार नीचे एक बार ऊपर जाएगा। और ये वाला पे ऑफ कब आएगा, जब तुम दो बार नीचे जाएगा, ठीक है। और फिर प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करके दो पीरियड पुल बैक करेंगे। एक सम लिखो तब समझ में आएगा। हम पूरा तुम लोगों को बना देता है। फोर्टी है, सिक्सटी हो सकता है, थर्टी हो सकता है, फिर एट्टी हो सकता है, फिफ्टी हो सकता है, यहाँ फोर्टी हो सकता है, ट्वेंटी फाइव हो सकता है, ठीक है। यहाँ पर डेल्टा ले लो फाइव परसेंट, ठीक है। स्ट्राइक प्राइस ले लो फोर्टी फाइव, कॉल ऑप्शन का दाम निकालना है। एकदम ध्यान से सुनो, रुक जाओ रुक जाओ, ठीक है। अब जैसे अगर तुम लोग देखेगा तुम्हारा यहां पर तीन ठो क्यू निकलेगा, एक ये वाला क्यू, एक ये वाला क्यू और एक ये वाला क्यू, तीनों अलग अलग निकलेगा, ठीक है। तो नाम दे देते हैं Q one, Q two, Q three. चलो निकालो, स्टार्ट करते हैं। तो क्यू वन कैसे निकलेगा?
टाइम पीरियड तो पिछला वाला में कितना था, एक साल है ना, हाँ तो यहाँ पर दो साल ले लो ना, ये एक एक साल का पीरियड है, this is one year and this is one year, ठीक है। तो e to the power point zero five minus D which is what, thirty by forty whole divide by what, sixty by forty minus thirty by forty. कितना आ रहा है बताओ, कितना आ रहा है बताओ, ये तो लास्ट सम की तरह ही है, कितना आ रहा है, zero point four zero one six nine. अब बाकी दोनों करो इसी तरीके से। क्यू टू कैसे निकलेगा, क्यू टू कैसे निकलेगा, e to the power point zero five minus fifty by sixty, हाँ पहले क्यू निकालना, minus fifty by sixty whole divided by क्या बोला, eighty by sixty minus fifty by sixty. कितना आ रहा है क्यू टू? क्यू थ्री निकालो सिमिलर तरीके से, माइनस में क्या आ जाएगा, twenty five by thirty, forty by thirty निकालो Q two Q three, zero point sure, ठीक है। अब ध्यान देना, अब पे ऑफ का बात कर लेते हैं, ठीक है। फोर्टी फाइव मेरा स्ट्राइक प्राइस है, तो अगर फोर्टी फाइव स्ट्राइक प्राइस है तो यहां पर क्या हो जाएगा, थर्टी फाइव, यहां पर फाइव जीरो जीरो, यही तो होगा ना, ठीक है। तो जो चीज में पे ऑफ जीरो है तो उसका तो प्रोबेबिलिटी मल्टीप्लाई करके डिस्काउंट करके तो कोई मतलब ही नहीं है, ठीक है। अब जब पुल बैक करेंगे तो कितना पुल बैक करेंगे, दो साल, क्योंकि यहां पर मेरे को प्राइस चाहिए। यूरोपियन में ऐसे ही करेंगे, और जो मैंने पहले बताया था कि इन दोनों का पहले यहां पर फिर इन दोनों का, वो अमेरिकन में करेंगे, ठीक है।
ये देखो अब कैसे करेंगे, अब 35 कैसे आ सकता है पहले ये सोचो। 35 आएगा इंटू Q1 इंटू Q2 करके, दो बार Up Move Probability है, into e to the power minus point zero five into two plus five कैसे आएगा, Q1 करके और फिर 1 माइनस Q2 करके into e to the power minus point zero five into two. Solve कर लो, आंसर आ जाएगा। समझा? कितना आ रहा है? Six point six point five seven double zero seven. सब लोग चेक करो यही आ रहा है क्या? Vedika, Ayush Shah, is it okay?
ओके, तो देखो ये वाला हो गया तुम लोग का, क्या आ रहा है आंसर? 6 पॉइंट, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन लिखो, consider a binomial model for 2 month call option. Consider a binomial model for 2 month call option. Consider a binomial model for 2 month call option. Consider a binomial model for 2 month call option with exercise price 200. Consider a binomial model for 2 month call option with exercise price 200. Suppose that, suppose that share price either goes up by 4%. Suppose that share price either goes up by 4%. Suppose that share price either goes up by 4% or down by 3% each month. समझा? 2 मंथ का कॉल ऑप्शन है तो 2 पीरियड हो गया ना, हर महीना या तो 4% से ऊपर जाएगा या फिर 3% से नीचे जाएगा। तो अब तुम लोग को ट्री भी खुद से बनाना है, ठीक है। डेल्टा दे दिया है मेरे को 0.5% पर मंथ, ठीक है, 0.5% पर मंथ, और जो मेरा एस जीरो है वो है 200, ठीक है। कॉल ऑप्शन का वैल्यू निकालो, कॉल ऑप्शन का वैल्यू निकालो। चलो ये सब बना के दिखाओ।
कैलकुलेटर और ये और वो, वहां कैलकुलेटर कहाँ है? वहां पर। अच्छा तब फिर ठीक है, तो अगर तुम वहां पीजी वहां भूल के आ जाते तो, तो फिर कुछ बोलना ही नहीं था। इशिता सरावगी पढ़ाई करो, समझ में आया ना? पढ़ ही रही हो ना तुम, समझ में आ रहा है तुम्हारा सब हमको।
ओके, क्या आ रहा है बताइएगा। 200 का 208 हो सकता है या फिर 194 हो सकता है। फिर 208 का क्या हो सकता है बताना, 216.32, और नीचे गया तो 201.76, फिर 194 से ऊपर जाएगा तो यही हो जाएगा, और नीचे गया तो 188.18। अब मेरा स्ट्राइक प्राइस क्या बोला है, 200, तो यहां पर क्या हो जाएगा 16.32, यहां पर क्या हो जाएगा 1.76 और यहां पर 0। ठीक है, अब सबसे पहले क्यू निकालो, e to the power point double zero five minus zero point nine seven whole divided by, समझ में आया सबको? हाँ ठीक है, वो अंडरस्टूड सब आते हैं, तुम प्रोबेबिलिटी में 2 मल्टीप्लाई कर देना ना, तो ये हो गया 1.04 माइनस 0.97, कितना आ रहा है बताइए प्लीज फटाफट से। हाँ 0.5, एक्सीलेंट। तीनों का सेम आएगा बोलो तो क्यों? क्योंकि परसेंटेज दिया है ना, ये लॉजिक लगाना। जब नंबर्स देगा मतलब अलग अलग आने का चांसेस है, लेकिन जब परसेंटेज दे देगा तो तीनों में सेम ही आएगा ना। ठीक है, तो सबसे पहले मेरा क्या पे ऑफ है, 16.32 into Q square into e to the power minus point double zero five into two, ठीक है, प्लस वन पॉइंट क्या था बोलना एक बार, seven six into two into Q one minus Q, ठीक है, into e to the power minus point double zero five into two. तो सॉल्व करिए, आपका आंसर आएगा। कितना आ रहा है बताइए, कितना आ रहा है? 5.819।
ठीक है तो भाई, हम्म, समझ में आ रहा है? रन ऑफ वाला क्लास डाल देंगे, ठीक है। रन ऑफ का दो क्लास है, बुकलेट हम कराएँगे। रन ऑफ का दो क्लास को उसको एकदम पूरा अच्छा से करना है एकदम, ठीक है। एक क्लास में दो मेथड है, दूसरा क्लास में फिर दो मेथड है। हम अभी वाला जो सितंबर वाला है ना, बस खाली तुम लोग को वही फॉलो करना है। हाँ तो वही जो भी अगर कुछ भी होगा ना तो हम सितंबर वाले में ही डालेंगे, ठीक है। इजी चैप्टर है, अच्छा से कराया हुआ है, बोल के वो चीज दे दे रहे हैं। रुइन थ्योरी हम लाइव करा देंगे। अब जैसे ये वाला जो चैप्टर है इसमें हम बहुत टाइम स्पेंड करते थे, माने इसमें तुम समझ के चलो रफली बीस घंटा चला जाता था, लेकिन अब की बार हम लाइव करा रहे हैं तो टाइम बहुत तुम लोग का सेव हो रहा है। कि वर्किंग प्रोफेशनल्स लोग कहते हैं, लोगों से एकदम टाइम नहीं रहता, तो वो लोग का ये रहता है कि हम लोग को किस तरीके से एकदम पूरा कवर अप हो जाए, बट उतना ज़्यादा टाइम ना लगे। नहीं नहीं, फाइव पॉइंट नहीं लिखा हुआ है, हाँ तुम सही बोल रहे हो शायद। कितना आ रहा है सबका? ये गलत आंसर है। Anushree Nambiar please switch on your mic. हाँ कितना आ रहा है अनुश्री? Four point nine one zero, ठीक है, फोर पॉइंट नाइन वन जीरो जो भी आगे है वो ठीक है। अब एक क्वेश्चन लिखो, क्वेश्चन लिखिए, लिखो market price of a security, market price of a security, market price of a security can be modelled, market price of a security can be modelled by assuming, market price of a security can be modelled by assuming that it will either increase by 12%, market price of a security can be modeled by assuming that it will either increase by 12% or decrease by 15% per month. हम लोग को डेल्टा दे दिया है वन परसेंट पर मंथ, ठीक है।
एस जीरो हम लोग को दे दिया है 127, स्ट्राइक प्राइस हम लोग को दे दिया है 125। हम लोग को 2 मंथ यूरोपियन पुट ऑप्शन का दाम निकालना है। चलो करो इसको।
ओके, तो क्या आंसर आ रहा है प्लीज थोड़ा बताइएगा मेरे को। 7.342 सबका आया? किसी को भी डाउट है प्लीज हैंड रेज करो। किसी का भी डाउट है? वेदिका, आयुष, अनुश्री, देवेश, इशिता, आकृति, स्वप्निल, सबका आया? यस और नो? इसी में कॉल ऑप्शन का प्राइसिंग करो तो, कॉल ऑप्शन का प्राइसिंग करो फटाफट से। इसी में, इसी में कॉल ऑप्शन का प्राइसिंग करके बताइए कितना आ रहा है।
What? Oh my God. 11.816 is the correct answer. Vedika तुम्हारा आ रहा है 11.816। अनुश्री आपका आया? नहीं, कॉल ऑप्शन इतना जल्दी आ गया तुम्हारा? अनुश्री आ गया? ठीक है, आज के लिए इतना ही पढ़ेंगे, धन्यवाद, नमस्कार। अब मैं इजाजत चाहता हूं, और नेक्स्ट क्लास हम लोग का शेड्यूल के हिसाब से कब है? कल सुबह है क्या? हाँ तो कल सुबह क्लास नहीं होगा, ठीक है। हाँ वो ठीक है, कल सुबह क्लास नहीं है, कल शाम को अगर होगा तो हम बता देंगे, ठीक है। नहीं कल, कल तुम लोग का क्लास नहीं है, नहीं आज शाम को भी नहीं है, कल भी नहीं है तुम लोग का क्लास। पेपर बी का हम बता देंगे।